नमस्कार, स्वागत है आप सभी का सक्सेस स्टेप्स के यूट्यूब चैनल में। आज के इस वीडियो में हम कवर करेंगे 18 अप्रैल के सभी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स के प्रश्नों को। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और देख लेते हैं कि आज के दिन के कौन-कौन से इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स के प्रश्न बन सकते हैं। पहला हमारा आज का इंपॉर्टेंट प्रश्न है, credit rating agency CARE Ratings ने अजय महाजन को आगामी कितने वर्षों के लिए कंपनी का नया प्रबंध निदेशक और मुख्य कार्यकारी अधिकारी नियुक्त किया? तो यहाँ पे आपसे पूछा जा रहा है और कि जो प्रबंध एमडी और सीईओ नए बनाए गए हैं अजय महाजन, उनको कितने वर्षों के लिए केयर रेटिंग्स ने अपॉइंट किया है? तो हाल ही में कुल पाँच वर्षों के लिए एमडी और सीईओ के पद पर नियुक्त किया गया है अजय महाजन को केयर रेटिंग्स के द्वारा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा पाँच साल के लिए। तो ऑप्शन जो बी है इसका बिल्कुल सही है। हाल ही में जो क्रेडिट रेटिंग एजेंसी है केयर रेटिंग्स, उसने अजय महाजन को एमडी और सीईओ के पद पे अपॉइंट किया है पाँच वर्षों के लिए। तो ऑप्शन बी इसका बिल्कुल सही है, आप इसे याद रखिएगा। यह जो क्रेडिट रेटिंग रेटिंग एजेंसी है इसकी स्थापना उन्नीस सौ तिरानवे ईस्वी को की गई थी तथा केयर रेटिंग एजेंसी का मुख्यालय है मुंबई महाराष्ट्र में। तो इसे आप याद रखिएगा। तथा अजय महाजन जो नए एमडी और सीईओ बनाए गए हैं इसके, वे राकेश मोकाशी की जगह नए एमडी और सीईओ बने हैं केयर रेटिंग्स के। तो इसे भी आप याद रखिएगा। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न हमारा आज का है, हाल ही में रिवर्स रेपो रेट में कितने फीसदी कटौती करने की घोषणा की गई है? तो हाल ही में जो हमारा रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया है उसने टोटल 25 फीसदी की कटौती करने की घोषणा की है रिवर्स रेपो रेट में। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी। जो हमारा आरबीआई है यानी कि हमारा जो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया है उसने टोटल 25 फीसदी की कटौती की है रिवर्स रेपो रेट में। अब जो हमारा रिवर्स रेपो रेट है 25 फीसदी की कटौती के साथ हो गया है तीन दशमलव सात प्रतिशत। तो इसे भी आप याद रखिएगा। पहले हमारा रिवर्स रेपो रेट, रेट था चार प्रतिशत, परंतु हाल ही में आरबीआई ने इसमें 25 फीसदी की कटौती कर दी है। तो 25 फीसदी की कटौती के बाद हमारा जो रिवर्स रेपो रेट है वह तीन दशमलव सात पाँच प्रतिशत हो गया है। तो आप इसे याद रखिएगा, ऑप्शन डी इसका बिल्कुल सही है। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं हमारा जो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया उसने रिवर्स रेपो रेट दर को तीन दशमलव सात पाँच तक घटाकर कर दिया है। उसके बाद हमारा रेपो रेट प्रेजेंट टाइम में क्या है, तो पाँच दशमलव पाँच, पाँच दशमलव एक पाँच प्रतिशत से चार दशमलव चार प्रतिशत रेपो रेट को कर दिया गया है। तो इसे भी आप याद रखिएगा। हमारा जो रिवर्स रेपो रेट है अब वर्तमान में तीन दशमलव सात पाँच प्रतिशत हो गया है और हमारा रेपो रेट जो है वह पाँच दशमलव एक पाँच प्रतिशत से चार दशमलव चार प्रतिशत हो गया है। तो इसे आप याद रखिएगा। अब आरबीआई के द्वारा यह सब कटौती की गई है। तो आइए बात कर लेते हैं आरबीआई के बारे में, यानी रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के बारे में। सबसे पहले आरबीआई की स्थापना आपके लिए इंपॉर्टेंट है। तो आरबीआई की स्थापना की गई थी एक अप्रैल 1935 को इसका नेशनलाइजेशन यानी कि राष्ट्रीयकरण किया गया। एक जनवरी वर्ष उन्नीस सौ उनचास को इसके प्रेजेंट टाइम में गवर्नर हैं शक्तिकांत दास और आरबीआई का हेडक्वार्टर प्रेजेंट टाइम में है मुंबई। तो इतनी सारी चीज़ें आपको याद रखनी है। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न हमारा है, हाल ही में किस देश में हुए संसदीय चुनाव में राष्ट्रपति मून जे इन ने जीत हासिल की है? ये भी सुपर इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो हाल ही में दक्षिण कोरिया पहला देश बन गया जिसने कोविड 19 महामारी के बीच में अपने यहाँ राष्ट्रीय चुनाव करवाए हैं। तो इसे भी आप याद देखिएगा। जैसा कि आप सभी को पता है, पूरे विश्व में इस समय कोविड 19 महामारी फैली हुई है तथा इस कोविड 19 महामारी के बीच में राष्ट्रीय चुनाव कराने वाला पहला देश बन गया है दक्षिण कोरिया। तो इसे आप याद रखिएगा। इसके साथ ही हाल ही में जो दक्षिण कोरिया में राष्ट्रीय चुनाव हुए हैं उसमें जीत हासिल की है मून जे इन ने तथा वे राष्ट्रपति भी बन गए हैं दक्षिण कोरिया के नए। तो इसे आप याद रखिएगा, ऑप्शन बी इसका बिल्कुल सही हो जाएगा, दक्षिण कोरिया। तो इसे आप याद रखिएगा। अब दक्षिण कोरिया में यह राष्ट्रीय चुनाव हुआ है जिसमें राष्ट्रपति मून जे इन ने जीत हासिल की है। तो आइए बात कर लेते हैं दक्षिण कोरिया के बारे में। तो दक्षिण कोरिया, इसकी राजधानी आपके लिए सुपर इंपॉर्टेंट है। तो इसकी राजधानी हो गई आपके लिए सियोल। इसके राष्ट्रपति हैं मून जे इन और यहाँ की ऑफिशियल करेंसी यानी कि ऑफिशियल मुद्रा है दक्षिण कोरियाई वान। तो इतनी चीज़ें आपको याद रखनी है। अगला प्रश्न हमारा कह रहा है, भारतीय क्रिकेट टीम ने के किस खिलाड़ी को दुबई स्थित क्रिकेट अकादमी क्रिक किंगडम का ब्रांड दूत नियुक्त किया गया? ये भी सुपर इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो दुबई स्थित जो क्रिकेट अकादमी है क्रिक किंगडम, इसके लिए जो ब्रांड दूत है वह बनाया गया है रोहित शर्मा को, यानी ऑप्शन जो बी है इसका बिल्कुल सही है। हाल ही में रोहित शर्मा को दुबई स्थित क्रिकेट अकादमी क्रिक किंगडम का नया ब्रांड दूत नियुक्त किया गया है। तो ऑप्शन जो बी है इसका बिल्कुल सही है। पिक्चर में आप देख रहे हैं यह है रोहित शर्मा, इन्हीं को नया ब्रांड दूत बनाया गया है दुबई में जो क्रिकेट अकादमी स्थित है क्रिक किंगडम का। तो इसे आप याद रखिएगा। अगला प्रश्न हमारा कह रहा है, किस संस्थान के मुताबिक कोरोना वायरस महामारी के कारण इस साल एशिया की जो आर्थिक वृद्धि दर है वह शून्य रहेगी? तो हाल ही में वह कौन सा संस्थान है जिसने यह घोषणा की है कि कोविड 19 महामारी के कारण जो एशिया की आर्थिक विकास दर है वह शून्य रहेगी? तो हाल ही में इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड यानी कि अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष ने यह घोषणा की है कि इस साल कोविड 19 महामारी के चलते एशिया की जो आर्थिक वृद्धि दर है वह शून्य रहेगी। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी यानी कि आईएमएफ। आईएमएफ का पूरा नाम क्या होता है? इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड, इसको हिंदी में कहते हैं अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष। तो इसे आप याद रखिएगा। अब आईएमएफ, आईएमएफ ने यह घोषणा की है, तो आइए बात कर लेते हैं आईएमएफ के बारे में।
तो आईएमएफ की स्थापना कब की गई थी? तो 1945 को इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड की स्थापना की गई थी। इसके प्रेजेंट टाइम में प्रमुख हैं क्रिस्टालिना जॉर्जीवा। इससे पहले जो ये क्रिस्टालिना जॉर्जीवा थी ये वर्ल्ड बैंक की सीईओ थी, तो इसे भी आप याद रखिएगा। इससे पहले क्रिस्टालिना जॉर्जीवा वर्ल्ड बैंक की सीईओ थी, तो इसे भी आप याद रखिएगा। तथा आईएमएफ का प्रेजेंट टाइम में हेडक्वार्टर है वॉशिंगटन डीसी में। तो इतनी चीजें आपको याद रखनी है। अगला प्रश्न हमारा कह रहा है, विश्व हीमोफीलिया दिवस निम्न में से किस दिन मनाया जाता है? ये भी सुपर इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो जो वर्ल्ड हीमोफीलिया डे है यानी कि विश्व हीमोफीलिया दिवस है, यह प्रतिवर्ष 17 अप्रैल के दिन मनाया जाता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा 17 अप्रैल, यानी ऑप्शन डी इसका बिल्कुल सही है। प्रतिवर्ष 17 अप्रैल के दिन यह विश्व हीमोफीलिया दिवस मनाया जाता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, यानी 17 अप्रैल। तो इसे भी आप याद रखिएगा। तथा इस वर्ष विश्व हीमोफीलिया दिवस की थीम क्या थी, यह भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है। तो इस वर्ष हीमोफीलिया दिवस की थीम क्या रखी गई थी? तो गेट प्लस इन्वॉल्व। तो इसे आप याद रखिएगा, गेट प्लस इन्वॉल्व इस वर्ष की थीम रखी गई थी वर्ल्ड हीमोफीलिया डे की 2020 की। तो इसे भी आप याद रखिएगा। तथा 2020 में जो वर्ल्ड हीमोफीलिया डे मनाया गया है, यह इसका तीसवां संस्करण मनाया गया है, तो इसे भी आप याद रखिएगा। तथा वर्ल्ड फेडरेशन ऑफ हीमोफीलिया की स्थापना उन्नीस में की गई थी। इसके अलावा हीमोफीलिया के विश्व संघ का मुख्यालय मॉन्ट्रियल कनाडा में है, तो इसे भी आप याद रखिएगा। मॉन्ट्रियल कनाडा में हीमोफीलिया के विश्व संघ का मुख्यालय भी है, तो इसे भी आप याद रखिएगा। इसके साथ ही जो कनाडा का मॉन्ट्रियल शहर है, इसमें एक और इम्पॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन का हेडक्वार्टर है, वो कौन सा ऑर्गेनाइजेशन है? तो वाडा। तो वाडा का मतलब क्या होता है? World anti doping agency. तो वर्ल्ड एंटी डोपिंग एजेंसी का भी हेडक्वार्टर प्रेजेंट टाइम में कनाडा के मॉन्ट्रियल शहर में है, तो इसे भी आप याद रखिएगा। अगला प्रश्न हमारा कह रहा है, हाल ही में किस देश ने एंटी शिप मिसाइल का परीक्षण किया है? तो यह एक बहुत ही महान देश है जहाँ पे दुनिया पूरी कोविड नाइन्टीन महामारी से जूझ रही है। इसी के बीच इस महान देश ने जो है एंटी शिप मिसाइल का परीक्षण कर दिया है। तो आई होप आप इस महान देश के बारे में जानते होंगे। तो इस महान देश का नाम है उत्तर कोरिया। तो उत्तर कोरिया के जो तानाशाह हैं वहाँ के किम जोंग उन, उन्होंने यह कार-, कारनामा किया है एंटी शिप मिसाइल का परीक्षण करके। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए, उत्तर कोरिया ने इस कोविड नाइन्टीन महामारी के बीच में एंटी शिप मिसाइल का भी परीक्षण कर दिया है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए, उत्तर कोरिया। तो इसे आप याद रखिएगा। अब उत्तर कोरिया के शासक के द्वारा इस एंटी शिप मिसाइल का परीक्षण किया गया है, तो ये बात कर लेते हैं उत्तर कोरिया के बारे में। तो आपको पता होगा उत्तर कोरिया के सर्वोच्च नेता है प्रेजेंट टाइम में किम जोंग उन, राजधानी यहाँ की है प्योंगयांग और उत्तर कोरिया यहाँ की जो उत्तर कोरियाई वान है, यहाँ की जो ऑफिशियल करेंसी है, तो इसे भी आप याद रखिएगा। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न हमारा है, एशियाई मुक्केबाजी चैंपियनशिप 2020 की मेजबानी कौन देश करेगा? तो एशियाई मुक्केबाजी चैंपियनशिप 2020 की मेजबानी निम्न में से कौन सा देश करेगा? तो इसका राइट आंसर है हमारा प्यारा देश भारत, यानी ऑप्शन डी इसका बिल्कुल सही है। 2020 का जो एशियाई मुक्केबाजी चैंपियनशिप है इसकी मेजबानी हमारा प्यारा देश भारत करेगा, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। तो आप इसे याद रखिएगा। तो अब दो विश्व एशियाई विश्व मतलब जो एशियाई मुक्केबाजी चैंपियनशिप है उसका जो मेजबानी 2020 की भारत करेगा, तो इसे आप याद रखिएगा। इसके साथ ही जो बॉक्सिंग फेडरेशन ऑफ इंडिया का मुख्यालय है वह नई दिल्ली में है। इसके बाद बॉक्स, बॉक्सिंग फेडरेशन ऑफ इंडियन के अध्यक्ष हैं अजय सिंह। इसके अलावा जो बॉक्सिंग फेडरेशन ऑफ इंडिया है भारत में ओलंपिक मुक्केबाजी के लिए शासी निकाय है, जिसे भी आप याद रखिएगा। जो बॉक्सिंग फेडरेशन ऑफ इंडिया है वह भारत में ओलंपिक मुक्केबाजी के लिए शासी निकाय है जो अंतर्राष्ट्रीय मुक्केबाजी संघ में भारत का प्रतिनिधित्व भी करता है, तो इसे भी आप याद रखिएगा। तथा एशियाई मुक्केबाजी चैंपियनशिप 2020 की जो मेजबानी है भारत करेगा, तो इसे आप याद रखिएगा। अगला प्रश्न हमारा कह रहा है, विश्व कला दिवस हर साल किस दिन मनाया जाता है? तो जो विश्व कला दिवस है यह प्रतिवर्ष 15 अप्रैल के दिन मनाया जाता है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? 15 अप्रैल के दिन प्रतिवर्ष विश्व कला दिवस को मनाया जाता है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी 15 अप्रैल। तो 15 अप्रैल को प्रतिवर्ष विश्व कला दिवस मनाया जाता है तथा 15 अप्रैल को मनाए जाने का इसका मेन कारण क्या है कि, कि इस दिन को यानी कि 15 अप्रैल के दिन को को विकास, प्रचार, प्रसार और कला को बढ़ावा देने के लिए इस दिन को प्रतिवर्ष 15 अप्रैल के दिन मनाया जाता है। इसे आप याद रखिएगा। कला के विकास, उसके प्रचार और प्रसार करने तथा कला को बढ़ावा देने के लिए प्रतिवर्ष 15 अप्रैल के दिन को मनाया जाता है विश्व कला दिवस के रूप में, तो आप इसे याद रखिएगा। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न हमारा क्या रहा है, हाल ही में किस राज्य ने आईसीएमआर से कोरोना वायरस के पूल परीक्षण शुरू करने के लिए मंजूरी ले ली है? तो हाल ही में जो उत्तर प्रदेश की गवर्नमेंट है उसने, आप याद रखिएगा, हाल ही में जो उत्तर प्रदेश की गवर्नमेंट है उसने आईसीएमआर से जो है कोरोना वायरस के लिए पूल परीक्षण शुरू करने के लिए मंजूरी ले ली है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? उत्तर प्रदेश। तो आप इसे याद रखिएगा। तथा इस मतलब इस मंजूरी का लेने का मेन उद्देश्य क्या है? तो इस मंजूरी को लेने का मेन उद्देश्य यह है कि पूल परीक्षण के अंतर्गत जो है कोविड नाइन्टीन का जो परीक्षण है उसकी प्रक्रिया को और तेज करना। तो इसे आप याद रखिएगा, इस पूल परीक्षण का जो मेन उद्देश्य है वह है कि कोविड नाइन्टीन परीक्षण की जो प्रक्रिया है उसको और तेज करना। तो इसे आप याद रखिएगा। तथा पूल परीक्षण को शुरू करने वाला जो पहला राज्य है वो बन गया है उत्तर प्रदेश। तो इसे भी आप याद रखिएगा। तो आप याद रखिएगा, पूल टेस्टिंग शुरू करने वाला पहला राज्य भी उत्तर प्रदेश बन गया है। तो इसे आप याद रखिएगा। अब उत्तर प्रदेश के द्वारा पूल टेस्टिंग स्टार्ट की गई है। तो आइए बात करते हैं उत्तर प्रदेश के बारे में। तो उत्तर प्रदेश की राजधानी सबसे पहले आपको पता होना चाहिए लखनऊ है। उसके बाद मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ यहाँ के हैं, राज्यपाल हैं आनंदीबेन पटेल। 24 जनवरी 1950 को इसकी स्थापना की गई थी तथा उत्तर प्रदेश राज्य की जो स्थापना है 24 जनवरी 1950 को की गई थी। इसी कारण प्रत्येक वर्ष 24 जनवरी को उत्तर प्रदेश अपना स्थापना दिवस मनाता है। तो इसे भी आप याद रखिएगा। तथा इस वर्ष का जो डिफेंस एक्सपो है वह उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ में आयोजित किया गया था। तो इतनी सारी चीज़ें आपको याद रखनी है इस प्रश्न से रिलेटेड। तो दोस्तों यहाँ पे हमने 18 अप्रैल के सभी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स को प्रश्नों को हमने कवर कर लिया है। I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you, thanks for watching, thank you.